हेलो स्टूडेंट्स, आज के इस वीडियो में हम properties of operation of sets discuss कर रहे हैं। ये हमारा सेकंड पार्ट है। आज पिछले पार्ट में हमने यूनियन और इंटरसेक्शन और डिफरेंस की प्रॉपर्टीज डिस्कस की थी। आज हम कॉम्प्लीमेंट और सिमेट्रिक डिफरेंस की प्रॉपर्टीज डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले हम कॉम्प्लीमेंट की बात करेंगे। फॉर कॉम्प्लीमेंट ऑफ सेट, एक बार फिर से हम डिस्कस कर लेते हैं कि कॉम्प्लीमेंट ऑफ सेट हमारे पास क्या है। हमारे पास एक यूनिवर्सल सेट है जो इस रेक्टेंगल से रिप्रेजेंट है, ठीक है, और ए सेट हमारे पास इस सर्कल से रिप्रेजेंट है। तो आप देखेंगे कि ए डैश और इसका कॉम्प्लीमेंट एक ही बात है, है ना। ये किससे रिप्रेजेंट होगा? यूनिवर्सल में से ए को हटाना है यहां से, यानी इस सर्कल को हटा देंगे तो जो बचेगा वो अपने पास क्या होता है? ए डैश होता है। तो आप देखेंगे यहाँ पे इसके अलावा जो कुछ बच गया हमारे पास वो क्या है? ए डैश है, ठीक है। ये जो शेडेड रीजन है ये किसको रिप्रेजेंट कर रहा है? ए डैश को रिप्रेजेंट कर रहा है। ये हमारे पास क्या हो गया? ए डैश, और ये हमारे पास क्या है? ए। यानी ए के अलावा जितना भी हमारे पास जो पार्ट है वो हमारे पास क्या है? ए डैश है। किसके अंदर? यूनिवर्सल के अंदर। इसको हम किससे डिनोट करते हैं? ए डैश से, या ए के ऊपर स्मॉल सी पावर यूज करके, यानी कॉम्प्लीमेंट ऑफ ए, ठीक है। तो ये हमारे पास क्या है? कॉम्प्लीमेंट है। अब हम इसकी क्या करेंगे? प्रॉपर्टीज डिस्कस करते हैं ना। तो सबसे पहले आप देखें फर्स्ट प्रॉपर्टी के ऊपर, ए डैश जो हमारे पास सेट है उसका फिर से कॉम्प्लीमेंट करना है। क्या करना है? फिर से कॉम्प्लीमेंट करना है। तो इसका मतलब ये यूनिवर्सल है, ठीक है, और ये ए है, और इसका हमारे पास कॉम्प्लीमेंट क्या था? ए डैश, यानी बाहर वाला रीजन। अब हम फिर इसी का क्या करेंगे? फिर कॉम्प्लीमेंट करेंगे तो क्या आएगा? ए आएगा। क्या आएगा हमारे पास? ए सेट आएगा। यानी एक सेट का दो बार कॉम्प्लीमेंट करेंगे तो वापस से रिपीट हो जाएगा सेट, क्या आएगा? ए आएगा। ओके, तो सबसे इंपॉर्टेंट बात है, ध्यान रखनी है कि दो बार अगर हम एक ही सेट का कॉम्प्लीमेंट कर देते हैं तो वापस से हमें वही सेट फाइंड हो जाता है। अब देखिए आप सेकंड, ए यूनियन A dash. अब आप देखें यहाँ पे एक तो ए है और एक हमारे पास क्या है, ए डैश, ठीक है। अब दोनों का हम यूनियन करें तो मैं हमारे पास क्या आएगा, यूनिवर्सल सेट आएगा। क्या आएगा हमारे पास है, यूनिवर्सल सेट आएगा। अब देखें आप इसके अंदर ए डैश तो बाहर है ही, ठीक है, इसका यूनियन ए के साथ तो ए और इंक्लूड हो गया, तो टोटल ये रेक्टेंगल आ गया। तो इसका मतलब हमारे पास क्या आएगा, यूनिवर्सल सेट आएगा टोटल। तो ये ध्यान रखेंगे, ए डैश का डैश करेंगे तो ए आएगा और ए का यूनियन ए डैश के साथ करेंगे तो क्या आएगा, यूनिवर्सल आएगा। Third, A intersection A dash, ठीक है ना, ए इंटरसेक्शन ए डैश। अब आप देखें ए डैश और ए दोनों का कॉमन हमारे पास क्या है, कुछ भी नहीं है, कोई भी एलिमेंट कॉमन नहीं है। देखो इसके एलिमेंट शेडेड रीजन में और इसके जो एलिमेंट है वो सर्कल के अंदर है, तो इसका मतलब कोई भी एलिमेंट आपस में कॉमन एलिमेंट है ही नहीं। तो इसका इंटरसेक्शन हमारे पास क्या आएगा, फाई आएगा। क्या आएगा, फाई आएगा। तो फिर से रिपीट कर लेते हैं कि कॉम्प्लीमेंट ऑफ सेट हमारे पास क्या होता है, ए डैश होता है या फिर स्मॉल सी यूज करते हैं ए के ऊपर। और हम जब कॉम्प्लीमेंट का फिर से कॉम्प्लीमेंट करेंगे तो सेट ए ही हमें फाइंड होगा। दूसरा ए यूनियन ए डैश, या फिर ये भी कह सकते हैं ए डैश यूनियन ए, तो वो हमेशा क्या आएगा, यूनिवर्सल आएगा। और ए डैश और उसका इंटरसेक्शन ए के साथ वो हमारे पास क्या आएगा, फाई आएगा, यानी उसमें कोई भी एलिमेंट नहीं आएगा, ठीक है ना। तो वॉइड, वॉइड सेट हमारे पास आ जाएगा यहाँ पे, ठीक है। अब हम बढ़ते हैं नेक्स्ट फोर्थ पॉइंट की तरफ। इसमें वो हमारे पास क्या है, बड़ा इंपॉर्टेंट रूल है कॉम्प्लीमेंट का, डी मॉर्गन लॉ या रूल कह सकते हैं, ठीक है ना। डी मॉर्गन लॉ हमारे पास क्या होगा कॉम्प्लीमेंट का, बहुत इंपॉर्टेंट है। For any two sets A and B, किसके लिए यूज करेंगे, A and B two sets के लिए यूज करेंगे, है ना। तो आप देखेंगे यहां पे ए यूनियन बी का डैश, यानी सबसे पहले हम इन दोनों सेट्स का क्या कर रहे हैं, यूनियन कर रहे हैं। क्या कर रहे हैं यहाँ पे, यूनियन कर रहे हैं। ए यूनियन बी का जो डैश है, ठीक है ना, इसका मतलब यूनियन होके उसके बाद हम क्या करेंगे, उसका कॉम्प्लीमेंट करेंगे, तो वो किसके इक्वल आएगा, A dash intersection B dash के इक्वल आएगा। सिर्फ क्या हो जाएगा, इंडिविजुअल कॉम्प्लीमेंट लगेगा, और ये जो साइन है ना यूनियन का, ये किसका हो जाएगा, इंटरसेक्शन का। तो अब हम इसको समझने की कोशिश करते हैं ना, किसके थ्रू, एग्जाम्पल के थ्रू।
इफ हमारे पास ए जो सेट है वो है one two and three, B हमारे पास है टू थ्री फोर, एंड एक यूनिवर्सल सेट ले लेते हैं हम, ठीक है, कौन सा, one two three four five six, ये मान लो एक यूनिवर्सल सेट है जिसके अंदर ए बी भी है और भी कोई हमारे पास सेट होगा तो वो इसके अंदर है। तो ये हमारे पास है। सबसे पहला काम हम क्या करेंगे, ए यूनियन बी करेंगे। तो आप देखेंगे ए यूनियन बी करेंगे तो हमारे पास क्या आएगा, one two three four, A union B आ गया। अब अब इसका क्या करेंगे, कॉम्प्लीमेंट करेंगे, ठीक है ना, क्या करेंगे, कॉम्प्लीमेंट करेंगे। तो क्या हो जाएगा, ए यूनियन बी का जो कॉम्प्लीमेंट है वो यूनिवर्सल में से कौन माइनस हो जाएगा, ए यूनियन बी, यानी यूनिवर्सल में कौन हट जाता है, ए हट जाता है ना, वैसे ही इसमें कौन हटेगा, ए यूनियन बी। तो इसके अंदर जब ये हटेगा वन टू थ्री फोर, तो क्या बच गया हमारे पास, फाइव फोर सिक्स। क्या बच गया, फाइव फोर सिक्स, ठीक है। तो ये तो हमारे पास क्या हो गया, ए यूनियन बी का कॉम्प्लीमेंट हो गया, यानी ये लेफ्ट साइड हो गई इसकी, ठीक है। अब हम बात करेंगे किसकी, अब ये ध्यान रखना है कि ए यूनियन बी का जो डैश है वो हमारे पास कितना आ गया, फाइव सिक्स आ गया। अब हम जो बात करेंगे वो किसकी बात करेंगे, राइट हैंड साइड की। तो सबसे पहले क्या लेंगे, ए डैश। ए डैश का मतलब किसमें से, यूनिवर्सल में से ए को माइनस करना है, तो हमारे पास कितना आ गया, फोर फाइव और सिक्स। एंड बी डैश क्या आएगा, यूनिवर्सल में से किसको माइनस करना है, बी को, तो वन फाइव और सिक्स। अब देयरफॉर अब हमारे पास A dash intersection B dash. अब आप देखो इसमें हमारे पास ये ए डैश सेट है, ये हमारे पास कौन सा है, बी डैश सेट है, दोनों का इंटरसेक्शन करना है, कॉमन एलिमेंट दिखाई दे रहे हैं आपको फाइव और सिक्स, ठीक है। तो क्या आ गया, A dash intersection B dash five six आ गया। एंड हमारे पास क्या था, A in, A union A union B का जो डैश था वो भी हमारे पास कितना था, फाइव सिक्स था। तो आप देख रहे हैं यहाँ पे कि दोनों आपस में क्या हो गए, इक्वल। तो अब हम क्या कह सकते हैं कि हमारे पास ए यूनियन बी का जो डैश होता है वो किसके इक्वल होता है, ए डैश यूनियन है तो इंटरसेक्शन बी डैश के इक्वल होता है। तो ये हमारे पास डी मॉर्गन लॉ है या डी मॉर्गन रूल है सेट ए और बी के लिए, ओनली किसके लिए, ए एंड बी के लिए। तो इस तरीके से जब हमारे पास ए यूनियन बी डैश है और हमें रिक्वायरमेंट है कि A dash intersection B dash लिखें, तो हम इसको यहाँ पे ऐसे लिख सकते हैं और क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं। ये हमने यहाँ से क्या कर लिया, प्रूव भी कर लिया। अब हम बात करते हैं किसकी, ये तो यूनियन के लिए था, ऐसा ही किसके लिए, इंटरसेक्शन के लिए भी होता है। तो हमारे पास क्या है, ए इंटरसेक्शन बी का क्या करेंगे, डैश, यानी कॉम्प्लीमेंट लेंगे। तो क्या हो जाएगा, A dash union B dash. पहले यूनियन था तो यहाँ पे क्या आ रहा था, इंटरसेक्शन। अब यहाँ पे इंटरसेक्शन है तो यहाँ पे क्या आएगा, यूनियन आएगा। तो ये हमारे पास आ गया। ओके, अब आप देखें इसमें हम एग्जाम्पल ले लेते हैं। सबसे पहले वही वन टू थ्री, बी हमारे पास क्या है, टू थ्री फोर, और यूनिवर्सल सेट जो हमने लिया है वो क्या है, one two three four five six. अब सीधे सीधे बात करते हैं, सबसे पहले किसकी जरूरत पड़ेगी, ए डैश की। यू में से ए माइनस कर देंगे तो हमारे पास कितना आ गया, four five six. B dash की जरूरत पड़ेगी तो इसको माइनस कर लेंगे तो वन फाइव और सिक्स। ठीक है, अब हम बात करेंगे किसकी, ए इंटरसेक्शन बी की। तो अब आप देखें ए और बी का इंटरसेक्शन दोनों में से कॉमन क्या है, सिर्फ एलिमेंट कितना है, टू और थ्री। तो ये हमारे पास टू थ्री आ गया। अब सबसे पहले बात करेंगे ए इंटरसेक्शन बी के डैश की, लेफ्ट हैंड साइड की। तो ये ए इंटरसेक्शन बी इसको यूनिवर्सल में से हटा देंगे तो हमारे पास क्या आ गया, वन फोर टू और थ्री, टू और थ्री को हटा देंगे तो वन फोर फाइव और सिक्स। तो ये तो लेफ्ट हैंड साइड आ गई। एंड अब हम क्या करेंगे, A dash union B dash. अब दोनों को यूनियन करना है, किसको, ए डैश को और बी डैश को। तो आप देखें वन आ रहा है, यहाँ पे फोर आ रहा है और ये फाइव और सिक्स। तो आप देखें यहाँ पे हमारे पास ए इंटरसेक्शन बी डैश और A dash union B dash दोनों आपस में क्या है, इक्वल है। तो इसका मतलब इन दोनों को भी हम आपस में क्या कर सकते हैं, इक्वल कर सकते हैं। तो ए इंटरसेक्शन बी का जो डैश है वो A dash union B dash के क्या होगा, यहाँ पे इक्वल होगा। तो ये हमारे पास क्या था, डी मॉर्गन रूल था। ठीक है, एक बार फिर से रिवाइज कर देता हूं कि जब हमारे पास ए इंटरसेक्शन बी का डैश आएगा तो ए का डैश यूनियन बी का डैश, और जब ए यूनियन बी का डैश आएगा तो हम क्या लिखेंगे, A dash intersection B dash. Okay, तो ये हमारे पास क्या है, डी मॉर्गन रूल है, इंटरसेक्शन के लिए भी और यूनियन के लिए। बस ये याद रखना है, इंटरसेक्शन है तो यहाँ यूनियन आएगा और यहाँ यूनियन है तो क्या आएगा, इंटरसेक्शन आएगा। तो ये हमारे पास प्रॉपर्टीज थी कॉम्प्लीमेंट ऑफ सेट्स की। अब हम बात करेंगे किसके लिए, सिमेट्रिक डिफरेंस के लिए।
सिमेट्रिक डिफरेंस एक बार अपन डिस्कस कर लेते हैं। क्या है हमारे पास, ए डेल बी, इसका मतलब हमारे पास होता है क्या, A minus B union B minus A, symmetric difference, ठीक है ना। ए डेल बी किसके इक्वल होता है, A minus B union B minus A. इसका जो वेन डायग्राम है वो क्या डिस्कस किया था हमने, ये हमारे पास ए, ये हमारे पास बी, ओके, और ये यूनिवर्सल है ही, तो हमारे पास ये ए माइनस बी और ये बी माइनस ए, ठीक है, ये दोनों, ये ए माइनस बी और ये बी माइनस ए, दोनों का जो यूनियन है, ठीक है ना, यही हमारे पास क्या है, सिमेट्रिक डिफरेंस है। क्या है, सिमेट्रिक डिफरेंस। तो ध्यान रखेंगे ए और ए डेल बी लिखा हुआ है, इसका मतलब A minus B union B minus A होगा हमारे पास यहाँ पे। और वो क्या होगा, वेन डायग्राम देखो आप, ए में बी नहीं है, बी में ए नहीं है, दोनों का कॉमन है हमारे पास यहाँ पे, ठीक है। अब हम बात करते हैं किसकी, इसकी प्रॉपर्टीज की। अब आप देखें सबसे पहले एक नंबर पे बात करते हैं ए सिमेट्रिक डिफरेंस ए, यानी बी की जगह भी ए यूज कर लें तो आप देखेंगे जब हम बी की जगह ए यूज कर रहे हैं तो यहाँ पे ए माइनस ए और यहाँ पे भी A minus A, A minus A phi और ए माइनस ए फाई, ठीक है। तो यहाँ पे फाई का यूनियन फाई के साथ क्या आएगा, फाई आएगा, ठीक है। तो ए का symmetric difference with A is equal to phi आएगा, ठीक है। अब यहाँ पे अपन बात करते हैं A symmetric difference B is equal to B symmetric difference A. अब आप बताएं यहाँ पे क्या ये पॉसिबल है, क्यों? बिल्कुल, इसका मतलब तो हमारे पास ये है, ठीक है, और बी सिमेट्रिक डिफरेंस ए का मतलब हमारे पास क्या है, बी में से हमने किसको माइनस कर लिया, ए को क्या कर लिया, माइनस कर लिया, और ए में से बी को माइनस कर लिया, सिर्फ ये क्या हो गए, चेंज हो गए। और यूनियन करने से ए यूनियन बी और बी यूनियन ए दोनों क्या होते हैं, सेम होते हैं, तो ये दोनों क्या रहेंगे, सेम रहेंगे। क्या रहेंगे, same. A del B is equal to B del A, दोनों एक ही बात है, ठीक है। अब यहां पे हम एसोसिएटिव लॉ लेंगे किसके साथ, बी डेल सी के साथ।
ये हमारे पास क्या होगा, फॉलो होगा यहाँ पे क्या, A del B del C और A del B del C, एक ही बात है। कैसे, अब आप यहाँ पे ये समझें कि हमारे पास वेन डायग्राम के थ्रू समझते हैं हम कि ये हमारे पास ए, ये हमारे पास बी और ये हमारे पास है सी, ए बी और सी, ओके। और ये हमारे पास क्या है, यूनिवर्सल सेट है। अब आप देखें बी डेल सी का मतलब क्या है हमारे पास यहाँ पे, B del C, B del C का मतलब है ये बी और ये सी, ठीक है ना। इसके अलावा हमारे पास जो कुछ आएगा वो दोनों का यूनियन। अब आप समझ गए, ये हो गया बी डेल सी, ठीक है। अब इसका डिफरेंस किसके साथ, इसके साथ, तो इसके एलिमेंट जब हट जाएंगे हमारे पास तो कौन कौन सा पोर्शन बचेगा, ए में से किसको माइनस कर दिया, बी डेल सी, यानी कि बी डेल सी हमारे पास कौन सा है, ये वाला पोर्शन है जो ए के अंदर आ रहा है, ये वाला एलिमेंट्स क्या हो जाएंगे, यहाँ से हट जाएंगे। तो ये जो ब्लैंक बचेगा ना, ये हमारे पास कौन है, ये वाला पोर्शन है, ठीक है, ये हट गया। अब इसमें से कौन हटेगा, ए हटेगा, कौन से वाले पोर्शन में, इसमें। तो ये जो बी के अंदर, अब मैं क्या कर रहा हूं इसमें, ये वाला पोर्शन, ये वाला जो पोर्शन बचेगा, ठीक है ना, ये हमारे पास क्या आएगा, B del C minus A आएगा, और ये हमने पहले ले लिया। अब दोनों का कॉमन हो गया कि नहीं हो गया, तो इसका मतलब ये बन गया अपने पास। बात समझ आ गई। अब ये जो शेडेड रीजन है वो किसको रिप्रेजेंट कर रहा है, इस पोर्शन को रिप्रेजेंट कर रहा है। ये टोटल जो शेडेड रीजन है आपके पास, ये जो पूरा शेडेड है, ये A del B del C को क्या कर रहा है, रिप्रेजेंट कर रहा है। ओके, अब हम इसकी बात करते हैं। अब इसमें भी अपन ऐसे ले लेंगे, तो आप देखिए इसमें ये यूनिवर्सल है, ये हमारे पास क्या है, ए, ये बी और ये हमारे पास है सी, ए बी और सी, ठीक है। अब यहाँ पे आप देखें कि सबसे पहले ए डेल बी लेंगे, तो ए और बी की बात कर रहे हैं, तो आपको पता है ये पूरा पूरा जो पोर्शन है ए का, और ये पोर्शन किसका, बी का, ठीक है। ये हमारे पास क्या हो गया, ए सिमेट्रिक डिफरेंस बी, इसके तरह हो गया। अब इसमें से कौन माइनस होगा, सी। अब इसमें से सी माइनस हो गया हमारे पास इस पोर्शन में, तो हमारे पास क्या बच गया, ऊपर वाला पोर्शन बच गया कि नहीं बच गया।
बिल्कुल बच गया। सी का पोर्शन क्या हो गया, यहाँ से माइनस हो गया। अब सी में से इसका पोर्शन माइनस होगा, ठीक है ना। अब ये सी था, सी में से कौन सा पोर्शन, जो ये वाला था, ये पहले ही हट गया, तो अब हमारे पास सी में क्या बचा, सिर्फ ये पोर्शन बच गया, ठीक है। तो अब आप देखें दोनों के दोनों जो हमारे पास वेन डायग्राम है, दोनों क्या हो गए, सेम हो गए, ये भी और ये भी। तो इसका मतलब चाहे बी का सिमेट्रिक डिफरेंस सी के साथ कर दें और फिर ए के साथ कर दें, या फिर ए का सिमेट्रिक डिफरेंस बी का सी के साथ कर दें, ठीक है, दोनों एक ही मतलब है, दोनों का क्या है, एक ही मतलब है यहाँ पे, ठीक है। तो इस तरीके से हम क्या कर सकते हैं, सिमेट्रिक डिफरेंस को डिस्ट्रीब्यूट भी कर सकते हैं, एसोसिएटिव भी कर सकते हैं, और ये दोनों आपस में क्या होंगे, इक्वल होंगे हमारे पास। क्या होंगे, ए डेल बी किसके इक्वल, बी डेल ए के इक्वल होगा, क्योंकि इन दोनों का आप यूनियन ले लो, चाहे बी और ए का यूनियन ले लो, चाहे ए और बी का यूनियन ले लो, दोनों आपस में क्या होंगे, सेम होंगे। और दोनों जब एलिमेंट सेम होंगे तो उनका जो सिमेट्रिक जो डिफरेंस है वो हमारे पास क्या आएगा, फाई आएगा। क्यों, दोनों सेम हो गए, उसके अंदर अपन क्या करेंगे, माइनस करेंगे। तो देखो यहाँ पे ए लिख देंगे, यहाँ पे ए लिख देंगे, तो हमारे पास क्या आ जाएगा यहाँ पे। अब जैसे यहाँ पे क्या कर दिया हमने, ए कर दिया, इसको भी हमने क्या कर दिया, ए कर दिया, ये भी हमारे पास ए है, तो ए माइनस ए ये कितना हो गया, फाई यूनियन फाई, तो फाई का यूनियन फाई के साथ कितना आएगा, फाई आएगा। तो इस तरीके से हम क्या कर सकते हैं, सिमेट्रिक डिफरेंस को क्या कर सकते हैं, शो कर सकते हैं, किसके जरिए, वेन डायग्राम के थ्रू, और वैसे भी अपन क्या कर सकते हैं, इसमें कैलकुलेट कर सकते हैं इसको। ओके ओके स्टूडेंट्स, इस तरीके से आप क्या कर सकते हो, इन प्रॉपर्टीज को याद रख सकते हो। जो पिछले वीडियो भी हम, हमने डिस्कस किए हैं वो प्रॉपर्टीज और ये प्रॉपर्टीज, आगे जब नेक्स्ट वीडियो में हम क्या करने वाले हैं, क्वेश्चंस करने वाले हैं, उसके अंदर ये बहुत ज़्यादा यूज होगी, ठीक है। ओके।